दोस्तों, Gyanvapi मस्जिद में शिवलिंग का इश्यू काफ़ी दिनों से चल रहा है, लेकिन न्यायालय की तरफ से अभी भी इस पर कोई भी फैसला नहीं आया है। दोस्तों, न्यायालय जितनी देर करता रहेगा उतनी दिन बीजेपी और एमआईएम इस पर राजनीति करते रहेंगे। बीजेपी ज्ञानव्यापी मंदिर के नाम पे वोट मांगती रहेगी और एमआईएम Gyanvapi Masjid के नाम पे वोट मांगती रहेगी, जबकि इन दोनों के हाथ में एक्चुअली कुछ भी नहीं है, सब कुछ ही न्यायालय के हाथ में है। लेकिन इसके बाद भी भोली भाली जनता ये समझेगी कि भाई यही दो पार्टियां हमें मंदिर मस्जिद बना के देंगे। यही सोचकर 14.2% मुस्लिम कम्युनिटी में कई सारे लोग एमआईएम की तरफ अट्रैक्ट होंगे और 80% हिंदू कम्युनिटी में कई सारे लोग बीजेपी की तरफ अट्रैक्ट होंगे। लेकिन चलो यहाँ तक तो बात ठीक है, इन दोनों पार्टियों का धंधा चल जाएगा मंदिर मस्जिद के नाम पे, लेकिन इनके भाषणों की वजह से हिंदू मुस्लिम भाईचारे को बड़ा धक्का लग रहा है, इस देश की एकता को एक बड़ी चोट पहुंच रही है, जिसकी वजह से मैं सभी साथी पत्रकारों से ये अपील करता हूं कि आप सभी भी न्यायालय से ये रिक्वेस्ट करें कि जल्द से जल्द जनता को इसका फैसला सुना दें कि आखिर वहां पर मंदिर बनेगा या मस्जिद बनेगी। और फैसले के बाद हम जनता से भी अपील करेंगे कि न्यायालय का फैसला जो भी हो उसे दिल से एक्सेप्ट कर लें। Thank you so much guys.